हेए अवरिवान आज हमने आमला का खट अमिठा चार बनाया जिसको हमने शूगर फिली बनाया है बहुत ही हेल्दी रेसपी है और हमारे घर पे तो यह होगी हिट सबकी फेवरेट हो चुकी है यह रेसिपी अगर आप हमारी रेसिपी को फॉलो करके अपने घर पे अचार बनाते हो तो आपके घर पे भी ऐसी सुपर हीट होने वाली है तो जादा टाइम वेस्ट ना करते हुए फट अफट से चलते हैं कि चिछन में रेसिपी को देख लेते ुख करने के बाद सारे कुट करें रिक देंगे और बाथि एसा मिक्स भी देढ़ेंगे बाकी श्याट में टालेंगे रेट चिली पाूडर है ब्लेक सॉल डालेंगेया रॉक सॉल डालेंगे तर्मरीक है और कुरियंडर पावडर है सात में हमें सॉन्फ पावडर भी डाला है भुने जीरे का पावडर है अच्छा से म्क्स दे जा från haunted मैसाल एच्छ से इवनली सभी और कोट हो जाने चाहिए इस पर जिंजर पाउडर भी हमने डाल दी है बहुत ही बड़ी है फ्लेवर देता है जगरी पाउडर में बनाने वाले हैं चीनी यूज नहीं करेंगे यह मीठे का हेल्दी ऑप्शन हो जाता है अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इस बहुत ही बढ़िया होने वाली है जब जैगरी पाउडर मेल्ट हो जाता है उसके पाद आपने तीन से चार मिनिट इसको और कोट करना है ध्यान रखने इस बात का बहुत ज़ादा कोट नहीं करना है नहीं तो आपका अचार स्टिकी सा हो जाएगा जैगरी पाउडर है वो ओवरकुक हो जाएगा तो लीजिए बहुती कमाल का खटा मीठा शुगर फ्री अचार बनके रेडी हो चुका है इत्ता बड़िया अचार है कि आप इसको एक साल तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हो चाहे आमले का सीजन ना हो फिर भी आप आमले का अचार खा सकते हो अगर इस रेसिपी को आप फेस्बुक से देख रहे हैं तो हमारे पीच को लाइक करें फॉलो करें अगर रेसिपी को यूट्यूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें तबी सबी नई वीडियो का आप अपना प्यार हमारे पेच के लिए हमारे चैनल के लिए ऐसे ही बनाए रखें तो जल्द मिलेंगे नए इजी हल्दी यनीक रेसिपी के साथ थेंक्स फॉर वाचिंग टेक क्यार एंड बॉ बाई